नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Asclepius Ayurveda में। दोस्तों, सबसे पहले Asclepius Ayurveda की तरफ से आप सबको होली की ढेरों शुभकामनाएं। आज के सेशन में हम बात करेंगे AWPL के एक नए प्रोडक्ट जिसे कि prodoc powder के नाम से जाना जाता है। इस सेशन के माध्यम से हम बात करेंगे prodoc प्रोडक्ट क्या है, इसे कौन-कौन से औषधियों से मिलाकर बनाया गया है, prodoc प्रोडक्ट से होने वाले फ़ायदे और इसे कैसे इस्तेमाल करना है तथा इस्तेमाल करते समय क्या-क्या सावधानियां बरतनी है इत्यादि की बात करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे prodoc प्रोडक्ट क्या है। Prodoc AWPL Asclepius wellness private limited company के द्वारा बनाया गया एक वेलनेस कैटेगरी का लिक्विड फॉर्मेट का प्रोडक्ट है, जिसका इस्तेमाल पावर बूस्टर के रूप में किया जाता है। ये बहुत ही दुर्लभ औषधियों के मिश्रण से बनाया गया है, जो कि हमें बहुत ही शक्तिशाली हमारे बॉडी को रोग प्रतिरोधक क्षमता से लड़ने योग्य बनाता है। यदि इसके हम कंपोजिशन की बात करें तो इसमें विदारीकंद पाउडर, भृंगराज पाउडर, शंखपुष्पी पाउडर, अश्वगंधा पाउडर, शतावरी पाउडर, ब्राह्मी पाउडर और सफ़ेद मुसली पाउडर इत्यादि से मिलाकर ये बनाया गया एक बेहतरीन प्रोडक्ट है। prodoc प्रोडक्ट बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। इसमें अनेकों औषधियों के मिश्रण होने के कारण ये हमारे लिए काफ़ी उपयोगी होता है। बदलते मौसम से होने वाली समस्याओं तथा अनेकों बीमारियों से लड़ने में हमारी मदद करता है। इसके अलावा हमारे बॉडी को ताकतवर बनाने में कारगर है। हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को डेवलप करने की भी क्षमता इसके पास है। बात करें इसके इस्तेमाल की विधि और सावधानियां, तो इसे इस्तेमाल करते समय सबसे पहले अच्छी तरह से शेक कर लेना है। उसके बाद 25 से 30 एम एल चिकित्सक के परामर्श के अनुसार इसे यूज करना है। इसे इस्तेमाल में लेने के बाद ठंडे और सूखे स्थान पर तथा सूर्य के प्रकाश से बचाकर ही रखना है। इसे बोतल खुलने के एक महीने के अंदर इसे इस्तेमाल कर लेना है तथा खरीदते समय ये ध्यान देना है कि बोतल टूटा हुआ या किसी भी तरह का लीकेज ना हो। दोस्तों, आज के सेशन में हमने जाना कि prodoc प्रोडक्ट क्या है, इसे कौन-कौन से औषधियों से मिलाकर बनाया गया तथा इससे क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, इस्तेमाल की विधियां और इस्तेमाल करते समय क्या-क्या सावधानियां बरतनी है इत्यादि की हम बात किए। तो I hope दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।